हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों दोस्तों एक बहुत ही बड़ी खबर आ रही है congress_party के अध्यक्ष राहुल गांधी जी की तरफ से। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी जी की तरफ से बहुत ही बड़ी खबर है। ये सभी गरीब मजदूर या कोई भी किसान हो, सभी के लिए बहुत ही जरूरी खबर है दोस्तों, और इससे सभी गरीबों का फायदा होगा। तो ये वीडियो ध्यान से देखिए, वीडियो को मिस मत कीजिए। आइए चलते हैं, आपको पूरी खबर बताते हैं। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल U&V TV को Subscribe कर लीजिए, बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि आप लोगों को हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों ये देख सकते हैं दोस्तों, राहुल गांधी जी ने बहुत ही बड़ा ऐलान किया है। एक बार फिर कांग्रेस का नारा गरीबी हटाओ। जी हां दोस्तों, राहुल बोले 20% गरीबों को हर साल देंगे बहत्तर हजार रुपए। जी हां दोस्तों, देख सकते हैं बहत्तर हजार रुपए देंगे 20% गरीबों को हर साल, वो भी देंगे। ये राहुल गांधी जी ने ऐलान कर दिया है, उनकी पार्टी सत्ता में आएगी, ये उनका पूर्ण विश्वास है। एक बार फिर कांग्रेस ने नारा दिया है गरीबी हटाओ। उनका साफ कहना है कि इस देश में ग-, गरीबी नहीं रहने दी जाएगी, क्योंकि जो बीजेपी सरकार अमीरों के लिए जो कर रही है, उन्हें उनका लोन माफ कर रही है लाखों करोड़ों। तो राहुल गांधी जी का साफ कहना है हम गरीबों को भी रुपए देंगे और वो भी बहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे बीस फीसदी गरीबों को। जी हाँ दोस्तों, आइए आप पूरी खबर जान लेते हैं। दोस्तों अगर आप राहुल गांधी जी की इस स्कीम से सहमत है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और congress_party को समर्थन करते हैं, महागठबंधन को समर्थन करते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। आइए देख लेते हैं पूरी खबर। देख सकते हैं लोकसभा चुनाव को लेकर महासंग्राम में बदल चुके माहौल के बीच कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि बीस फीसदी गरीब परिवारों को हर साल बहत्तर हजार रुपए देगी। जी हां दोस्तों, बहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे। जिस परिवार की आमदनी, आपको बता दें क्या क्या इसमें रखा गया है, आमदनी बारह हजार रुपए महीना से कम है, उनके खाते में सालाना बहत्तर हजार रुपए सीधे अकाउंट में डाल दिए जाएंगे। जी हां दोस्तों, ये बड़ी खबर निकल के आई है। मोदी सरकार की तरफ से दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में दावे किए गए थे और वादे भी किए गए थे कि सभी के बैंक अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए आएंगे, लेकिन वो बिल्कुल ही जुमलेबाजी साबित हुई। किसी के अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए नहीं आए, क्योंकि बीजेपी सरकार सिर्फ सपनों सपने बड़े बड़े दिखाती है, करके कुछ भी नहीं दिखाती है, सभी लोग जान चुके हैं। लेकिन congress_party की तरफ से देख सकते हैं बहत्तर हजार रुपए देने का वादा किया गया है, जो कि उन्होंने congress_party ने तीन राज्यों के चुनाव में करके भी दिखा दिया है। चाहे आप लोग बात कर लें छत्तीसगढ़, राजस्थान या मध्य प्रदेश, वहां के किसानों का कर्ज उन्होंने दस दिन के अंदर माफ करके दिखा दिया और सभी संविदा कर्मचारी कह लें उन्हें परमानेंट करने के लिए कहा था, वो भी करके दिखा दिया राहुल गांधी जी की तरफ से। तो देख सकते हैं ये होता है कथनी और करनी में फर्क। और आगे देखते हैं, राहुल गांधी जी ने कहा कि कांग्रेस न्यूनतम आय योजना शुरू करेगी। जी हां दोस्तों, ये न्यूनतम आय योजना है। कांग्रेस गरीबी को न्याय देगी, गरीब लोगों को न्याय देगी। बीस प्रतिशत सबसे गरीब परिवारों को कांग्रेस सरकार हर साल बहत्तर हजार रुपए देगी। जिस परिवार की आय बारह हजार रुपए से कम है उसे इस योजना का फायदा मिलेगा। धीरे धीरे हम पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकालने में कामयाबी हासिल कर लेंगे।
और दोस्तों जान लेते हैं इस योजना के बारे में, जो स्कीम है ये। राहुल गांधी ने कहा कि गरीबी दूर करने के लिए कांग्रेस मनरेगा लाई थी, अब हम न्यूनतम आमदनी की गारंटी देने जा रहे हैं। मनरेगा के जरिए देश की चौदह करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला। हम देश से गरीबी खत्म करना चाहते हैं। कांग्रेस ने मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में किसानों का कर्ज माफ करने का वादा किया था और देख सकते हैं इसमें 20 दिन के अंदर अपना वादा पूरा भी कर दिया था। जो प्रक्रिया थी वो पहले ही चालू हो चुकी थी। जैसे ही सरकार बनी, कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि सारी गणनाएं कर ली गई हैं। देश के पांच करोड़ परिवारों और 25 करोड़ लोगों को इस योजना का फायदा मिलेगा। उन्होंने कहा कि इस देश में दो भारत नहीं बनने दिए जाएंगे। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी हमला बोला और कहा कि वह अमीरों को पैसा देते हैं, हम गरीबों को देंगे। तो देख सकते हैं कांग्रेस ने देश भर में लोगों से राय मशवरा कर अपना घोषणा पत्र तैयार किया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम इसे अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं और ये माना जा रहा है कि congress_party की सरकार आने जा रही है 2019 के लोकसभा चुनाव में, क्योंकि यूपी के अंदर गठबंधन हावी है बीजेपी के ऊपर और गठबंधन की सीटें निश्चित मानी जा रही हैं कि बहुमत जो भी है ज्यादा से ज्यादा गठबंधन सीटें जीतेगा यूपी के अंदर और बाकी जगह कांग्रेस, क्योंकि बीजेपी से जनता बहुत ही परेशान हो चुकी है उनके झूठे वादों से। तो दोस्तों वीडियो अच्छे लगे हो लाइक करिए, शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ और कमेंट में जरूर बताइएगा आप लोगों की ये कांग्रेस की जो योजना है न्यूनतम आमदनी की वो अच्छी लगी या नहीं, जरूर कमेंट में बताइएगा दोस्तों। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अगर आप लोग congress_party और महागठबंधन को समर्थन करते हैं तो। धन्यवाद।